आप सबी ने 3x3 magic square तो किया होगा लेकिन 3x3 magic square को आपने construct करना नहीं देगा होगा तो आज की वीडियो में आपको पताने वालों कि how to construct 3x3 magic square अगर नहीं भी है तो आप खुद का भी construct कर सकते हैं तो चली ही शुरू करते हैं आज before starting this thing let me tell you one step for this that you have to select 1 to 9 numbers मतलब 8 से लेके 9 digits आपको select करनी है actually 9 digits लेनी है आपको ये digits continuous होनी चाहिए चाह 1 से 9 हो चाह 2 से 10 हो चाह 3 से 11 तब हो positive में चाह नेगिटिव में 9 digits लेनी है continuous तो और पे okay so are you serious or you try to make fool of the people watching you I am watching you sitting back and I want each and everyone to watch this video so that we can judge that he is right or wrong let's watch it sure it will surely work you will see you are sitting there na just sit there and watch this video till end it will surely work so what are you saying कि 9 digits आपको select करनी है चाहिए वो कोई सी भी हो अगर even number भी आप ले रहे हो तो 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, and 18 इस तरीके से आप 9 digits ले सकते हैं consecutive बोनी चाहिए एक के बादे even और number भी ले रहे हो अगर आप और number में 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 इस तरीके से 9 digits आप ले लीजिए या फिर अगर negative में नमबर भी ले रहे हो minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1 ऐसी 9 digits आप ले लीजिए ठीक? फाइनल आपको 9 digits ले नहीं है continuous बोने में चाहिए कोई सी भी हो even हो, odd number हो या फिर negative number हो continuous no digit होनी चाहिए एक के बाद एक ठीक? इसके आपको करना कहा है जैसे कि आपको ये magic square दिख रहा है आपको इस magic square में हर एक middle box पर एक box और लगा ले ना outer side पर जैसे कि आप देख पारे हो now हमको ये no digit इसमें पुट करनी है diagonally हम इसमें पुट करेंगे हम 1, 2, 9 का example ले लेते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये हमने पुट कर लिया last चाहब हमारा ये है कि जो अंदर cube box दिख रहा है square box दिख रहा है उसमें कुछ box missing है तो हमको करना क्या है कि 1 जो है उसको हम दूसरी साइट पे ले जाएंगे opposite direction में वहाँ place कर देंगे 9 को इसकी opposite direction place कर देंगे 3 को इसकी opposite direction में place कर देंगे और 7 को दूसरी साइट opposite direction प्लेस कर देंगे अब आप देख रहे होगे भार जो box बने हो थे middle में उसको छोड़के बीच में आपका magic square रेडी हो गया है तो यही आपका 3 by 3 magic square आप इसका total कर लेना column wise, row wise, column wise, diagonal wise सब सेम आएगा तो यही आपका magic square थेंक्यू सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो जिसको भी वीडियो अच्छी लगिए प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल एंड लाइक दिस वीडियो और शेयर दिट टो यह फ्रेंड सो देट क्यों उनको भी इस तरीके एक उस magic चीज है